Hello friends, a very good evening. बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं कि मार्केट अगला हाई कब बनाएगा और अगला super move in weekly charts कब आएगा। ये वेबिनार या ये सेशन आपको एंड तक देखना बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे आप अपनी लॉन्ग टर्म के हिसाब से पोजीशन बना सकते हो जो कि बहुत इंटरेस्टिंग हो सकती है, और एक अच्छा खासा सेफ तरीके से आप मार्केट से आने वाले कुछ महीनों में पैसा कमा सकते हो। तो अगर ये वेबिनार, ये जो सेशन है आप ठीक से देखोगे तो आपको अकॉर्डिंगली डिसीजन लेने में मदद होगी। और यही नहीं, अगर हमें शॉर्ट टर्म में क्या करना है, Nifty बैंक Nifty में क्या करना है, ये भी सीरीज और या ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आप देखना चाहते हैं, ये मैं मिस नहीं करूंगा। लक्ष्मण रेखा कितनी पावरफुल थी जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल में बताई, उसके बारे में प्लीज मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि मुझे आपको बताना था कि कोई कोई ऐसे पॉइंट्स रहते हैं मार्केट में या ऐसे ट्रेंड लाइंस रहते हैं मार्केट में जिसको मार्केट को क्रॉस करना बहुत मुश्किल होता है, मार्केट की जान निकल जाती है, बट वो ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट नहीं जा पाता है। और बस यही जगह पे हमारा स्टॉप लॉस या एंट्री या टारगेट होना चाहिए, ताकि these are the points where market का दम निकलता है या दम बन जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो नहीं जानते, मेरा नाम Tushar Ghone है, हर शाम मैं आता हूं Nifty बैंक Nifty का एनालिसिस लेके, बट यहाँ पे क्योंकि वीकेंड है मैं पूरा एक ओवरऑल मार्केट का वीकली चार्ट में आपको एनालिसिस करके बताने वाला हूं। एंड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन मत करना भूलना, क्योंकि अगर आप नहीं चाहते कि प्रॉफिट करना है आपको टाइम टू टाइम मैं गाइडेंस दो तो ठीक है, आप टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन कर सकते, बट अगर आपको चाहिए कि बहुत सारे एनालिसिस, बहुत सारे स्टॉक्स का बारे में क्या होने वाला है, तो सबसे पहले क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। और बहुत सारे फ्री कोर्सेज के लिए क्या करना है, तो Tushar Ghone ऐप को इंस्टॉल करना है, जिसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड यहाँ पे आपको मैं कुछ भी टिप्स और एडवाइजरी नहीं दे रहा हूँ, whatever I am doing it's purely for educational purpose. And let us quickly start with our analysis. और अगर आपको फ्राइडे का एनालिसिस पसंद आया तो एक लाइक एक शेयर बनता है, don't forget to do that. एक लाइक मेरे लक्ष्मण रेखा जो का, का कंसेप्ट जो मैंने फ्राइडे को बताया था। ओके, सो विद this चालू करेंगे वीकली चार्ट्स पे, चालू करेंगे कौन कैसे हम आगे हमारा पोर्टफोलियो या लॉन्ग टर्म के स्टॉक्स होल्ड करें, कौन से स्टॉक्स ये नहीं डिस्कस करूंगा। चालू करेंगे Nifty का short term long term view क्या होने वाला है, अगले हफ्ते के लिए हम क्या करेंगे और बैंक Nifty के बारे में क्या करेंगे। तो सर एक चीज डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। अब यहां पे मैंने क्या किया, बिना टाइम गंवाए मैंने वीकली चार्ट पे पहला मैं एनालिसिस करूंगा। अब वीकली चार्ट में थोड़ा सा आपको समझना है कि ये मोर और लेस एक फ्लैग पैटर्न है, ओके, और ये इसका, ये आप पकड़ लो पोल इस तरीके से है और ये इसका फ्लैग बन रहा है, ओके। और हमने ये देखा है कि जैसे जैसे फ्लैग का ब्रेकआउट होता है वैसे वैसे एक पावरफुल अप मूव आ जाती है। क्यों? क्योंकि यहां पे इतने समय का कंसोलिडेशन हो चुका है, ओके। तो हमें मालूम है कि जब ब्रेकआउट होता है तो सुपर मूव आता है। तो क्या ये ब्रेकआउट अभी होने वाला है? नहीं, ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा सा आगे मैं वन बाय वन चीज दिखाऊंगा, उस पर ध्यान देना ताकि आपको समझ में आए कि जो बड़ी मूव आने वाली है वो कब आने वाली है, ओके। अब यहां पे वन बाय वन जाएंगे। सबसे पहले हम क्या एनालाइज करेंगे कि ये एक Nifty का फॉलिंग का मीन्स एक ट्रेंड लाइन बना हुआ है Nifty का, ओके। ये देखो वन टू थ्री, तीन बार अपना सिर यहां पे पटक पटक के पटक पटक के Nifty नीचे आ गई, ओके। और अब ये चौथे बार Nifty अपना सर पटकने जा रही है, ओके। तो यहां पे इंपॉर्टेंट क्या है? यहां पे इंपॉर्टेंट ये है कि सबसे इंपॉर्टेंट कि अगर Nifty का इस बार रेजिस्टेंस आया, ओके, तो भी किस तरीके से आएगा ये थोड़ा देख लेना। सत्रह हजार आठ सौ के जगह पे एटीन के पे Nifty आपको छलावा दे सकती है। That is the most most important point. ये जोन ही पूरा धोखेदारी का है, ओके, इससे बच के रहना, क्योंकि अब आने वाले इसमें ये बिल्कुल भी डाउट नहीं है कि Nifty ऊपर जाने वाली है, बट ये अभी देखोगे Nifty 17,400 के आसपास है, ओके। तो जोन ऑफ जो कहते हैं ना कि रिवर्सल आएगा, बड़ा रिवर्सल आएगा या बीच में ही धोखा मिल जाएगा, ये पॉइंट कौन सा हो सकता है? और ये मैं वीकली चार्ट में कर रहा हूं, तो कल के लिए ही इसका एनालिसिस देख के ट्रेडिंग मत करना, ये मैं कम से कम छह महीने के लिए आगे बता रहा हूं, ओके। तो ऐसा हो सकता है कल Nifty गिर जाएगी, ओके, कल गिर जाएगी, बट फिर, फिर से वापस उठ के जब अटेम्प्ट करेगी, जो कि सितंबर में भी हो सकता है, तब क्या होने वाला है कि ये जोन सत्रह हजार आठ सौ सौ से अठारह के, ये डेंजरस जोन है, ओके। अगर इसको एक शॉट में तोड़ दिया, इतनी पावर है, तो फिर बहुत बढ़िया है, और day means life time high Nifty ने कर ही लिया, समझो कर ही लिया।
बट 90% चांसेस है कि Nifty यहाँ पे जाके रोना चालू करेगी, वापस नीचे आएगी और ऊपर आ जाएगी। ओके, तो ये हमें स्टेप बाय स्टेप अब सीखना है कि ये पूरा चीज होगा कैसे। ओके, तो थोड़ा सा अभी कंसेप्ट तो आपने समझ लिया रहेगा कि Nifty का अभी के रैली का हाई मैक्सिमम 17,800 टू 18 के है, उसके बाद में एक पुल बैक आएगा और उसके बाद में जब Nifty ऊपर जाएगी तो इट विल बी फैंटास्टिक। तो अब हमें देखना है कि ये सब कब पॉसिबल है। ओके, चलो तो यहाँ पे वन बाय वन देखेंगे और ये थोड़ा सा सेशन बड़ा होने वाला है क्योंकि ये वीकेंड स्पेशल है। तो नॉर्मली अगर आप देखोगे मैं सिर्फ 15 मिनट के लिए लेता हूँ, बट यहाँ पे क्योंकि ये वीकेंड स्पेशल है तो थोड़ा सा मैंने इसको बड़ा रखूंगा। ओके, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, ये मोमेंटम टोटली कंटिन्यूड है एटलीस्ट इन वीकली चार्ट में। तो इसका मतलब क्या है कि ये आने वाले कुछ हफ्तों में आपको दिखेगा कि 18 के हो रहा है, ओके, या 17,800, यानी कि ये जो धोखे का रेंज है ना, उधर Nifty जा रही है। फिलहाल कुछ भी चीज ऐसे नहीं लग रही है अपार्ट फ्रॉम ग्लोबल फैक्टर जो कि ऑलरेडी हो गया है कि चाइना का ताइवान के साथ, ताइवान का यूएस के साथ जो भी साठगांठ है वो सब फैक्टर इन हो गया है। आरबीआई, आरबीआई की पॉलिसी भी यहाँ पे फैक्टर इन हो गई है। तो भी आउटकम क्या था? आउटकम था एक रेड कैंडल, ना कि एक, सॉरी, आउटकम था एक छोटी सी ग्रीन कैंडल, ना कि एक बड़ी रेड कैंडल। ओके, तो ये पार्ट हमें ठीक से समझना है। एक छोटी सी green candle, that was the only का outcome of so many negative news. यानी कि इसका मतलब क्या है, मार्केट नेगेटिविटी को सुनना ही नहीं चाहता है, कान बंद करके लिए है। ओके, मार्केट ने तो आने वाले कुछ दिनों में still we have to be bullish. Okay, और कहां तक बुलिश रहेंगे? 17,800 से 18,000 तक। अब यहां पे मुझे और एक इंपॉर्टेंट चीज दिखाना है, ऐसे चीज में हमें आरएसआई को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है। देखो हमेशा मैं विदाउट आरएसआई एनालिसिस करता हूं, बट आज मैंने अपना आरएसआई का टूल बाहर निकाल के रखा है। लॉजिक क्या है ये भी समझो, यहां से यहां तक Nifty जा रही है, ओके, आरएसआई तो ऊपर जा रहा है, तो और बहुत जगह भी है आरएसआई में जाने के लिए। ओके, तो इसका मतलब क्या है कि कन्वर्जेंट डाइवर्जेंस में आरएसआई कन्वर्जेंस दिखा रहा है, इसका मतलब और Nifty में अच्छा खासा मूव आने के चांसेस है। क्लियर? ओके, तो ये एक छोटा सा लॉजिक है। ओके, वेरी स्मॉल लॉजिक और मे बी ये परफेक्ट कन्वर्जन डाइवर्जेंस के रूल में नहीं बैठते रहेगा ओके क्योंकि जो ऊपर की मुंह है वो ऊपर के साइड में, नीचे के लिए नीचे के साइड में fully agreed but still RSI has got its own significance की बताने के लिए कि आरएसआई पावरफुल है ओके भले यहां से यहां तक ये टोटली क्लासिकल आरएसआई का कन्वर्जन डाइवर्जेंस का कंसेप्ट नहीं है, मैं फुल्ली एग्री करता हूं, but still it has its own relevance कि आरएसआई में दम है और आरएसआई अभी भी ऊपर जा सकता है। इसका ये मैं इतना ही बताना चाहता हूं, कन्वर्जन डाइवर्जेंस से भी पावरफुल ये चीज़ है कि आरएसआई में अच्छा खासा गैप है ऊपर के तरफ जाने के लिए। ओके, अब आगे मैं और क्या बता सकता हूं, यहाँ पे मैं इतना ही बताऊंगा, मैं डेली चार्ट्स में आपको एनालिसिस बताऊंगा। सी डेली में क्या हो रहा है, look at this pull backs, very very fantastic pull backs. Okay, अब यहाँ पे अगर आपको सच में बड़ा मुंह चाहिए तो वेरी वेरी सिंपल, राइट। अब अगर डेली में एक ये डेली का पैटर्न बताता हूं, ऊपर आया दो कैंडल का डिटेल में बताता हूं, डोंट वरी, बहुत डिटेल में पैटर्न फॉर्मेशन हम लोग देखेंगे, आपको मजा आ जाएगा, क्योंकि ये ये छोटे छोटे चीज है जिस समय से आप एनालाइज करना चालू करोगे आप बहुत मजा आएगा आपको एनालिसिस करने में, मार्केट का अलग से देखने का आपका नजरिया हो जाएगा। ये देखो एक, उसके बाद में तीन चार पांच डाउन, वापस आप एक दो तीन चार पांच डाउन, वापस आप सिर्फ एक दो और तीसरा डाउन, वापस आप एक दो और तीसरा या चौथा में आप आना ही चाहिए। अगर आप नहीं आया तो मार्केट 17,800 नहीं जाएगा। इसका मतलब क्या है, मंडे ट्यूसडे में मार्केट का ये निकलना ही चाहिए, क्योंकि अब मार्केट सुपर जोन में चला गया, सुपर पावरफुल जोन में चला गया है। तो यहाँ पे देखोगे पुल बैक्स धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। तो अब अगर ये स्टीम लूज नहीं होना चाहिए, आप चाहते हो कि फट करके ऊपर जाए तो सिर्फ मंडे या ट्यूसडे का गेम है, उसके उधर तक मार्केट 17,800 के आसपास जाना ही चाहिए, यानी कि ग्रीन कैंडल दिखनी चाहिए। मैं ये नहीं कहूंगा 17,800, बट ग्रीन कैंडल दिखनी ही चाहिए, अच्छी खासी ग्रीन कैंडल दिखनी चाहिए। रीजन इज वेरी सिंपल, क्योंकि अब मार्केट ने जो दम पकड़ा है, अगर यहां पे दो या तीन भी मार्केट दिन मार्केट टाइम पास कर देगा तो नीचे गिर जाएगा, फिर बोरिंग चीज चालू हो जाएगा कि 17,700 इस तरीके से जो बोरिंग चीज हुई थी, फिर वापस धीरे धीरे मार्केट ट्राई करेगा first second third, but time लगेगा। तो अगर तीन वेनेसडे तक कुछ मुंह नहीं आता है, ओके, ऊपर के तरफ 17,500 के तरफ, तो समझ लो ये नीचे जाएगा और फिर धीरे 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 जाके फिर वापस मार्केट को थोड़ा सा टेन ये पकड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरा एक ही कहना है, मंडे या ट्यूसडे एक बड़ी वाली कैंडल आपको ग्रीन दिखनी ही चाहिए। यही इंडिकेशन है कि मार्केट ऊपर जाएगा और 17,800 तक भी जाएगा। अब मार्केट 17,500 ये सब नौटंकी नहीं करनी चाहिए, डायरेक्टली मंडे या ट्यूसडे को जो निकल पड़ना चाहिए वो एक्सपायरी तक 17,800। ओके, आ, उसके बाद में वापस धोखा मिलेगा, नीचे आएगा, वो सब बाद में बताएंगे, बट ये कंसेप्ट है। ओके, थोड़ा सा वीकली चार्ट में बताता हूं क्योंकि मुझे लगता है मैंने थोड़ा सा एक कंसेप्ट मिस कर दिया है कि जो मेन टॉपिक है मार्केट, मैं क्या कहना चाहता हूं कि लाइफ टाइम हाई कैसे जाएगा। तो मार्केट लाइफ टाइम हाई कैसे जाएगा, सिंपल बॉलिंजर बैंड का कंसेप्ट जो मैंने आज के संडे वेबिनार में भी बोला, यहां जाएगा, अपर बॉलिंजर बैंड को टच करेगा, 20 सिंपल मूविंग एवरेज का सपोर्ट लेगा, फिर ये बनेगी ट्रेंड लाइन, फिर ऊपर जाएगा और फिर जब जाएगा तो आपको बहुत मजा आएगा। ये डाउन मूव कब आएगी, तो समवेयर अबाउट सितंबर 25 के आसपास। ओके, ये मूव कब आएगा, तो समवेयर अबाउट अगस्त के एंड तक। ओके, ये मूव कब आएगा, तो समवेयर वाओ, इस बार 2023 बहुत मजा देने वाला है। और ये सुपर मूव कब आएगा, तो जनवरी 2023, जो मैं पहले से भी चिल्ला रहा था कि जनवरी 2023 को क्या जनवरी से लेके मार्च तक मार्केट ऊपर जाएगा, तो मार्केट ये प्रूव करके दिखा रहा है कि लगभग जनवरी 2023 के आसपास मार्केट ऊपर जाने वाला है। अगर मार्केट में सुपर स्ट्रेंथ हुआ तो इसके पहले भी जा सकता है, बट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि नहीं जाएगा जिस हिसाब से स्ट्रक्चर बना है मार्केट का। ओके, और 18,000 को जिस कॉन्फिडेंस से मार्केट तोड़ता है उस हिसाब से हमें पता चलेगा कि ये जनवरी 2023 की जो डेट है वो सितंबर या नवंबर तक शिफ्ट हो सकती है कि नहीं। कौन से बेसिस पे कि आने वाले कुछ दिनों में 17,800 टू 18,000 कैसे ब्रेक करता है। सो, बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज अगर आपको पता चल रही है तो यस इंटरेस्टिंग करके लिख देना, क्योंकि it really helps me to understand कि मैं सिखा रहा हूं सही या नहीं सिखा रहा हूं। ओके, यहाँ पे और एक चीज है, ये रहा अपना 15 मिनट्स का चार्ट और ये हो गया ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए। और यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं करूंगा, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूंगा, दूसरी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूंगा, बहुत सिंपल कंसेप्ट से मैं ट्रेड करूंगा, मैं ज्यादा कुछ भी हाई फाई नहीं करूंगा। ओके, अब यहां से देखो आइदर इसके नीचे ये पॉइंट 17,350 के नीचे अगर मार्केट जा रहा है मैं पुट ले लूंगा, कहां तक जा सकता हूं, 17,275 का पहला टारगेट और सत्रह हज़ार दो सौ का सेकेंड टारगेट। ओके, कौन से लेवल के बाद? ये लेवल के बाद मेरा स्टॉप लॉस क्या रहेगा? तो बहुत छोटा यहाँ पे स्टॉप लॉस रहेगा जो कि होगा 17372। वेरी सिंपल, राइट। ये लेवल के नीचे अगर 15 मिनट्स की कैंडल क्लोज होती है तो मैं पुट लूंगा ही लूंगा, क्योंकि there is a very high chances. और अगर मेरे कंसेप्ट स्ट्रांग है, टेलीग्राम चैनल में मैं बताऊंगा, तो यहाँ पे मैं रीटेस्टिंग एंड ऑल those वो नौटंकी करूंगा और उसके बाद ये करूंगा। आपने खुद ने देखा रहेगा नीचे जाने के लिए मार्केट को दिक्कत हो रहा है, ईजिली जा नहीं रहा है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि मार्केट में अभी भी पैसा है जो मार्केट को ऊपर लेके जा रहा है। इसके लिए आप देखोगे तो ऊपर के मूव्स और खास करके ओवरनाइट ऊपर के मूव्स बहुत पावरफुल रहते हैं। During the day times market को नीचे जाने वाले मूव्स रहते हैं, आजकल इतना ताकत नहीं है। तो आपकी गलती नहीं है, आपका ट्रेड सही नहीं है, आपको मार्केट का कंसेप्ट समझना पड़ेगा कि नीचे के तरफ पैसा बह रहा है लोगों के पास, जैसे ही थोड़ा नीचे आता है बाय आउट हो जाता है। इसके लिए आपके टारगेट्स छोटे-छोटे होने चाहिए और आपको क्या करना चाहिए तो बड़े लॉट्स के साथ ट्रेड नहीं करना चाहिए नीचे के साइड पे, और ऊपर के साइड के लिए आपको ब्रेकआउट का या एक अच्छा खासा लेवल का एंट्री करना चाहिए जहां से बड़े मूव्स आए। तो be very very careful of down side, क्योंकि ये फेस चल तो रहा है नीचे का, बट नीचे के तरफ क्योंकि इतना पैसा है, आपके नीचे के टारगेट्स बहुत इजीली और बड़े टारगेट्स नहीं हो रहे। ओके, तो ये, ये जो कंसेप्ट दिया है कि 17350 के बाद पुट लेना, उसके बाद में कहाँ तक जाएगा, तो 17275, 17200, ये मैं कह रहा हूँ। ओके, बट टेलीग्राम चैनल में, ओके, ये देखो इतनी बड़ी मूव आई, राइट, तो टेलीग्राम चैनल में इसका कंटिन्यूअस अपडेट देते रहूंगा। यहाँ पे मैं इतना ही कहूंगा क्योंकि ये end of the day analysis है, एक्चुअल मार्केट में बहुत ज़्यादा अच्छा हमें पता चलता है। ओके, अब सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो भी देखेंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर मुझे अप के बारे में सोचना है, ओके, तो मैं कब सोच सकता हूँ? वेरी वेरी सिंपल, अगर समझो यहाँ पे किधर भी मार्केट ने सपोर्ट ले लिया, ओके, ये जोन पे एक अच्छे खासा ग्रीन कैंडल जो भी मैंने आपको सिखाया है वो हो गया, ओके, और एक मिनट थोड़ा सा मुझे रीसेट करने दो, ओके, और अगर मार्केट ऊपर के तरफ समवेयर 17,420 के आसपास खुला, 15 मिनट्स कैंडल ग्रीन रही, तो फिर मेरा पहला टारगेट क्या होगा? तो मेरा पहला टारगेट होगा 17,450। और आप देखोगे ये ब-, ये आप देखोगे अच्छा खासा लास्ट टाइम मीन्स यहाँ पे मार्केट रेजिस्टेंस फेस करता है, तो इसके लिए आपको संभल के रहना पड़ेगा। ओके, और जैसे ही इसको ब्रेकआउट किया नेक्स्ट टारगेट होगा 17480। ओके, आ, दो टारगेट ऊपर के तरफ। और अगर आपको बहुत सेफ ट्रेडिंग करनी है तो मैं कहूँगा कि ये जो पॉइंट है ना 17430, ये स्काल्पिंग के ट्रेड्स है, ना ही कि बड़े ट्रेड्स है। 17430 के बाद देखो आप 10 पॉइंट का ही ट्रेड बन रहा है, कुछ कर नहीं सकते हैं। 17440 और उसके बाद जैसे ही ये पिछले दिन के हाई के ऊपर चला जाएगा आप 17480 एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो अपसाइड के लिए थोड़ा सा दिक्कत है। ओके, आइदर यहाँ पे यहाँ पे है और ऊपर जा रहा है, तब ये स्टॉप लॉस लेके ये टारगेट वन, ये टारगेट टू और ये टारगेट थ्री, इतना ही कर सकते हो। और थोड़ा सा ट्रिकी है अपसाइड में, क्योंकि दो तीन बार 17480 को हिट होके मीन्स यहाँ पे दिखाया है मार्केट ने कि 17,500 में दिक्कत आ रही है। इसका और डिटेल एनालिसिस बैंक निफ मीन्स टेलीग्राम में बहुत अच्छी तरीके से हम कर पाएंगे। कब? जब मार्केट इंट्राडे में ओपन होगा। यहाँ पे मैंने सिर्फ कंसेप्ट बताया, डाउन ट्रेंड का कंसेप्ट बहुत सिंपल है, क्योंकि यहाँ पे ब्रेकआउट होगा, रीटेस्टिंग होगा, ये पहला होगा, ये दूसरा होगा, ये तीसरा होगा, इस तरीके से बनेगा। तो अकॉर्डिंगली हम लोग ट्रेड करेंगे। ऊपर के साइड का कंसेप्ट क्या होगा, इधर टच होगा, सपोर्ट लेगा, ये पहला टारगेट होगा, ये वापस नीचे आएगा, ये वापस अभी इस टारगेट को इग्नोर करेगा, ये ऐसा रहेगा। सो होप आपको पूरा मार्केट का मुंह मैंने ड्रॉ करके बताया है 15 मिनट्स में। छोटे टाइम फ्रेम पे नहीं कर रहा हूं क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे और लॉस करोगे, और कुछ ज़रूरत नहीं है 10-20 लॉट लेने की, एक लॉट से भी अच्छा खासा पैसा बन सकता है और कॉन्फिडेंस मिल सकता है। बैंक Nifty, चलो बैंक Nifty देखते हैं। बैंक Nifty में टोटल कंफ्यूजन है and reason is very simple. Bank Nifty जा रही है ब्रेकआउट की तरफ और समझ में नहीं आ रहा है बैंक Nifty को कि कहाँ पे ब्रेकआउट होना है। तो अगर बैंक Nifty को ब्रेकआउट समझ में नहीं आ रहा है तो हम क्यों बैंक Nifty की ज़िंदगी मुश्किल कर दे ट्रेडिंग कर करके। तो हमें भी क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना है, हमें जस्ट इंतज़ार करना है। वेरी पुअर फॉर्मेशन, ओके, बहुत घटिया फॉर्मेशन है बैंक Nifty का, क्योंकि देखो यहाँ पे कुछ टच नहीं किया, यहाँ पे टच करने जा रही है। तो मैं कहूँगा कि बी केयरफुल, 37,800 के बाद ही पुट लेना, या फिर अगर आपको लेना ही है कॉल के बारे में तो 38K के बाद ही कॉल लेके 38,100 का पहला टारगेट और थर्टी एट थ्री हंड्रेड का दूसरा टारगेट। ओके, मैं लिख के दे रहा हूँ थर्टी एट थाउजेंड, डॉक्टर की तरह लिख के दे रहा हूँ, थर्टी एट के के बाद। ओके, और यहाँ पे कैसे है, थर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड के बाद ही पुट, और कहाँ तक जा सकता है, थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड तक। छोटे छोटे टारगेट्स है, कुछ कर नहीं सकते हैं जब तक इंट्राडे में मार्केट नहीं आएगा, कहाँ तक जाएगा, कैसे स्ट्रक्चर बनाएगा, क्योंकि ये सब बोल रहा हूँ एक गैप अप में पूरा अगर सीन चेंज हो गया तो इट क्रिएट्स कंफ्यूजन। तो बेटर आप क्या करोगे, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे। Thanks a lot, see you tomorrow. Hope आपको पसंद आया रहेगा तो प्लीज कमेंट करके बताना, and it was really pleasure having you all.